Good morning students. How are you? I hope you all are healthy and happy at your home. Let's start our work. देखिए बेटा फोर्थ क्वेश्चन समझाएँगे। देखिए, सही विकल्प के सामने चिन्ह लगाना है आपको, राइट या रॉन्ग का, सही या गलत का। तो देखिए किस तरह से हम लगाएँगे। फर्स्ट पे देखिए, किसान ने एक सांप पाल रखा था। तो बेटा आप किस तरह से चिन्ह लगाएँगे? देखिए, क्या किसान ने एक सांप पाल रखा था? नहीं पाल रखा था। तो हमारा ये क्या है? रॉन्ग है। तो हम इस तरह से रॉन्ग क्रॉस कर देंगे, इसको रॉन्ग का टिक लगाएँगे। देखिए नेक्स्ट देखिए हमारा, बतख तैर सकती है। तो बेटा बतख जो होती है वो पानी में तैर सकती है ना, तो हम कैसा निशान लगाएँगे यहाँ पे? ऐसे टिक का निशान लगाएँगे। तो हमारा सेकंड है वो हमारा राइट है, बतख पानी में तैर सकती है। देखिए थर्ड देखिए, सांप बहुत काला तथा भयंकर था। तो सांप बहुत काला तथा भयंकर था ना, हमने लेसन में रीड किया है, तो हम किसका टिक लगाएँगे? राइट का। ये हमारा राइट है। देखिए नेक्स्ट देखिए, गांधी जी का पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी था। तो बेटा आपने लेसन में रीड किया है, गांधी जी का पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी था ना, तो हम इस तरह से राइट का चिन्ह लगाएँगे। देखिए नेक्स्ट देखिए हमारा, चीता बहुत बड़ा तथा ताकतवर होता है। तो बेटा ये हमारा रॉन्ग है, चीता बहुत बड़ा नहीं होता, ताकतवर तो होता है लेकिन वो बड़ा इतना नहीं होता। तो ये किस चीज़ का क्रॉस लगाएँगे हम? इस तरह से क्रॉस लगाएँगे रॉन्ग का, क्योंकि ये हमारा गलत है। देखिए नेक्स्ट देखिए हमारा, दीपावली रंगों का त्योहार है। तो बेटा ये भी हमारा रॉन्ग है, गलत है, क्योंकि दीपावली रंगों का त्योहार नहीं है। आप भी जानते हो दीपावली किसका त्योहार है? दीपों का। दीपावली पे हम कलर से थोड़ी खेलते हैं, रंगों से थोड़ी खेलते हैं, हम तो दीपावली पे दीप जलाते हैं। तो ये हमारा क्या है? रॉन्ग, गलत का निशान। इस तरह से हम इस पे गलत का निशान लगाएँगे। देखिए नेक्स्ट देखिए हमारा, भूख लगने पर चिड़िया रोती है। तो ये हमारा राइट है, हम इस तरह से राइट का निशान लगाएँगे क्योंकि हमने लेसन में रीड किया है भूख लगने पर चिड़िया रोती है। नेक्स्ट देखेंगे, हमारे झंडे में चार रंग होते हैं। तो बेटा हमारे झंडे में चार रंग नहीं होते, कितने रंग होते हैं? तीन रंग। तो ये क्या है हमारा? गलत। तो हम किसका क्रॉस लगा देंगे, गलत का निशान लगाएँगे।
देखिए नेक्स्ट देखिए, गांधी जी वकालत पढ़ने इंग्लैंड गए। तो बेटा गांधी जी वकालत पढ़ने इंग्लैंड गए थे ना, तो ये क्या है हमारा? राइट। तो इस तरह से हम राइट का टिक लगाएंगे, राइट। नेक्स्ट देखेंगे, अर्पित के घर के पास एक खेल का मैदान था। तो ये बेटा हमारा रॉन्ग है, हम इस तरह से क्रॉस करेंगे क्योंकि अर्पित के घर के पास क्या था? पार्क था, ना कि खेल का मैदान। ओके स्टूडेंट, अब देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारी मात्राएं। तो देखिए मात्राएं किस तरह से करेंगे बेटा। देखिए हमारी फर्स्ट मात्रा है आ की मात्रा, नेक्स्ट है हमारी ई की, छोटी ई, उससे नेक्स्ट है बड़ी ई। इसको छोटी ई से थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा बोलने में। छोटी ई को तो हम ऐसे बोलेंगे ई और बड़ी ई को बोलेंगे ई। इस तरह से इसमें थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा। देखिए नेक्स्ट देखिए छोटा ऊ, ऊ को बोलने में कम समय लगेगा। उसके बाद नेक्स्ट देखिए बड़ा ऊ, तो कैसे बोलेगा? छोटा ऊ तो बोलेगा हमारा ऊ और बड़ा ऊ को बोलेंगे हम ऊ। तो इस तरह से हमारी ये मात्रा है। नेक्स्ट देखिए ए की मात्रा, उसके बाद है आई की मात्रा, उसके बाद ओ की मात्रा, उसके बाद औ की मात्रा, उसके बाद अंग की मात्रा, उसके बाद ए की मात्रा एंड लास्ट हमारी री की मात्रा, री ऋषि की मात्रा। तो किस तरह से बोलेंगे हम इनको? आ, ई, ई, उ, ऊ, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, ए, री। तो बेटा आया समझ में आपको? मात्राएं हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं। नेक्स्ट देखेंगे, देखिए अब नेक्स्ट क्या है हमारा क्वेश्चन, ऐसे स्र तक वर्णमाला लिखो। तो आपको यहाँ पर सारी वर्णमालाएं होती हैं जो हमारी, मैंने बताया था ना आपको क्लास में, वर्णमाला ऐसे लेकर श्रेय तक जो भी ये हमारे वर्ण हैं इनको ही वर्णमाला बोलते हैं। तो देखिए ये सारे मैं आपको कराती हूँ। ए, आ, ई, बड़ी ई, उ, ऊ, ऋषि, ए, आई, ओ, औ, अंग, ए। उसके बाद देखिए क, ख, ग, घ, ण खाली, च, छ, जय, झ, अणे खाली, टे, ठे, डे, ढ, अणे खाली, ते, थे, दे, धे, ने, पे, फे, बे, भे, मे, ये, रे, ले, वे, श, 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 है, छ, त्र, ग, श। तो ये बेटा हमारे कंप्लीट हो गए। नेक्स्ट देखिए, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प और मैं की बारह खड़ी शुद्ध रूप में लिखो। तो बेटा आपको यहाँ पे प और मैं की बारह खड़ी लिखनी है। जैसा मैंने आपको क्लास में भी बताया है किस तरह से लिखेंगे। देखिए, प तो आपको दिखा रखा है। नेक्स्ट देखेंगे, पे में आ की मात्रा लगाएँगे पा, पे में छोटी की पी, पे में बड़ी की पी, पे में छोटा उ का पू, पे में बड़ा उ का पू, पे में ए की पे, पे में आई की पई, पे में उ की पो, पे में औ की पौ, पे में अंग की पंग, पे में ए है पह, पे में री की मात्रा प्रे। ओके स्टूडेंट, नेक्स्ट देखेंगे मैं की मैं, मैं में आ की माँ, मैं में छोटी की मी, मैं में बड़ी की मी, मैं में छोटा उ का मुँह, मैं में बड़ा उ का मुँह, मैं में ए की मे, मैं में आई की मई, मैं में ओ की मो, मैं में औ की मऊ, मैं में अंग की मंग, मैं में ए है मह, मैं में ऋषि की मृ। ओके स्टूडेंट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, संज्ञा किसे कहते हैं उदाहरण सहित। तो बेटा आपको मैंने क्लास में भी बताया, आपको बिल्कुल इजी लैंग्वेज में लिखना है, बिल्कुल सरल भाषा में। किसी के नाम को संज्ञा कहते हैं। किसी भी आपका कोई भी वस्तु है, व्यक्ति है, प्राणी है, स्थान कोई भी है, आप सभी को संज्ञा बोल सकते हो। तो बिल्कुल इजी लैंग्वेज में मैंने आपको कराया है, किसी के नाम को संज्ञा कहते हैं। ओके स्टूडेंट, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हमारा, सर्वनाम किसे कहते हैं उदाहरण सहित। सर्वनाम किसे कहते हैं? देखिए बेटा, संज्ञा के स्थान पर आने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। तो बेटा ये भी आपको बिल्कुल सरल लैंग्वेज में कराया है कि जो भी शब्द आपके संज्ञा के स्थान पर आएँगे, संज्ञा के स्थान पर आने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। ओके स्टूडेंट, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्वर और व्यंजन छांटो।
तो बेटा इस क्वेश्चन में आपको ये कुछ वर्णमाला दी गई है तो आपको उन पे इस तरह से गोला लगाना है। ओके स्टूडेंट्स, देखिए कैसे लगाएंगे। देखिए पहले हमें निम्न में से स्वर पर गोला लगाना है। तो मैंने आपको क्लास में बताया था हमारे स्वर कौन कौन से हैं। ए, आ, छोटी, बड़ी, छोटा उ, बड़ा उ, ऋषि, ए, आई, ओ, औ, अंग, ए, ये हमारे स्वर हैं। तो देखिए बेटा स्वर पे हमें गोला लगाना, तो देखिए इसमें ए है तो हमारा स्वर है तो हम ए पे गोला लगाएंगे। इस तरह से आपको गोला लगाना था क्वेश्चन में। देखिए नेक्स्ट देखिए हमारा के हमारा व्यंजन है, बड़ी हमारा स्वर है तो हम स्वर पे गोला लगाएंगे। उसके बाद हमारा छोटा उ है तो हम इस पे भी सर्कल करेंगे। नेक्स्ट है हमारा ओ, तो हम ओ को भी सर्कल करेंगे। ग और च हमारे स्वर नहीं है, ये क्या है हमारे व्यंजन, तो हम इन पे सर्कल नहीं करेंगे। टे और ते ये दोनों हमारे स्वर नहीं है, व्यंजन है, तो हम इनको भी सर्कल नहीं करेंगे। ओ, ओ को हम सर्कल करेंगे क्योंकि ये हमारा स्वर है। उसके बाद अंग, अंग को भी हम सर्कल करेंगे, एह को भी सर्कल करेंगे, द को नहीं करेंगे। इसके बाद देखिए इसका भाग है, देखिए निम्न में से व्यंजन पर गोला लगाओ। तो बेटा ऊपर आपने स्वर पे गोला लगाया था, नीचे इस वाले क्वेश्चन में आपको व्यंजन पे गोला लगाना है। तो आपको मैंने अभी बताया था ऐसे ए तक हमारे स्वर होते हैं, तो बाकी क ख ग घ ण च छ ज झ न ट ठ ड ढ न त थ द ध न, ये हमारे सारे व्यंजन हैं। तो देखिए क हमारा व्यंजन है तो आप क पे सर्कल करोगे, च हमारा व्यंजन है तो च पे सर्कल करोगे, ए हमारा व्यंजन नहीं है, स्वर है, तो हम इसको सर्कल नहीं करेंगे। उसके बाद जय देखिए, जय हमारा व्यंजन है उसको सर्कल करेंगे, मैं हमारा व्यंजन है उसको भी सर्कल करेंगे, पे हमारा व्यंजन है उसको सर्कल करेंगे, ओ हमारा व्यंजन नहीं है, स्वर है, तो इसको हम सर्कल नहीं करेंगे। इसके बाद द, रे और श, ये तीनों हमारे व्यंजन हैं। ओके स्टूडेंट, आया समझ में student? So thank you, be safe, stay home and stay safe.